हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी लोग। उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई शानदार चल रही होगी। प्यारे बच्चों, RRB JE 2024 की वैकेंसी आ चुकी है, इसके फॉर्म भरने स्टार्ट हो गए। फॉर्म भरने जैसे स्टार्ट हुए, अलग अलग ब्रांच के बच्चों ने पोस्ट प्रेफरेंस के बारे में पूछा कि सर मेरी ये ब्रांच है तो मेरे को पहले कौन सी पोस्ट देनी चाहिए, मैं चाहता हूं कि पढ़ाई करूं, या फिर कई बच्चे ये है कि मेरे को पैसा ज़्यादा चाहिए या मेरे के घर के नज़दीक हो, मैं फैमिली के साथ में रह सकूं, इस प्रकार की चीज़ें है ना। तो उसके बाद देखो, एक्चुअली मैं तो RRB के अंदर जॉब करता नहीं हूँ, अलग है डिपार्टमेंट, लेकिन RRB के जो JE है उनके साथ में मैंने इन चीज़ों का डिस्कशन किया, अलग अलग टाइप के जो बच्चे हैं उनके लिए मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो बनाया जाए ताकि सब चीज़ों के बारे में अच्छी तरीके से क्लियरिटी हो और जॉब लगने के बाद में ऐसा नहीं हो कि भी मैं भी उसी एग्जाम को क्वालिफाई करके आया हूँ, मेरी जॉब तो ज़्यादा टाइम है, मेरे पे हेडेक ज़्यादा है, वो जो है उसकी वर्किंग प्रोफाइल है या फिर लाइफ स्टाइल है उसकी अच्छी है, है ना, उसको ज़्यादा पैसा मिल रहा है, मेरे को कम मिल रहा है। अलग अलग चीज़ें होती है ना। एक ही एग्जाम को क्वालिफाई करके जा रहे हो लेकिन नेचर ऑफ ड्यूटी यहाँ पे बहुत अलग अलग है। पेमेंट के अंदर भी 10,000, 15,000, यहाँ तक कि 20,000 से अब वो भी अलग अलग पोजिशन में अंतर है, ठीक है। पहले अपन इन सब पोजिशन का नोटिफिकेशन के अंदर दिया हुआ है ना, उसके अकॉर्डिंग देखेंगे किसका काम क्या होता है, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ज़्यादा सैलरी वाली कौन कौन सी पोजीशन है, अच्छी लाइफस्टाइल वाली कौन कौन सी पोजीशन है, 8 घंटे की ड्यूटी के बाद में ऐसी कौन सी पोजीशन है जहां पे आपके पास में कोई कॉल भी नहीं आएगा, कहां पे आप पढ़ाई भी आगे की जारी रख सकते हो, इस प्रकार की कौन कौन सी पोस्ट है, तो उन सब के बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, ध्यान रखिएगा, CBT 1 है, ये आपका क्वालिफाई नेचर का है और 15 गुना बच्चों को यहाँ पे पास किया जाएगा। लगभग 8,000 वैकेंसी है तो 1,20,000 सीधा सीधा होता है। और उसके बाद कैटेगरी वाइज 15 गुना का जब पास करेंगे तो लगभग मान के चलिए 1,30,000 के आसपास में बच्चे CBT 1 को पास करेंगे। तो CBT 1 को पास करना, अच्छे नंबर लेके आना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, हालांकि इजी भी नहीं है, लेकिन आपको अच्छी पोजीशन चाहिए यहाँ पे, है ना, आपकी पसंद के अकॉर्डिंग। तो CBT 2 के अंदर बहुत अच्छा स्कोर बनाना पड़ेगा और उसके लिए CBT 1 के साथ साथ ही थोड़ा थोड़ा आपको टेक्निकल की पढ़ाई है वो अभी से शुरू करनी पड़ेगी, है ना। और अच्छा कंटेंट पढ़ने के लिए, जैसे कि ऑलरेडी पिछले वीडियो के अंदर भी मैंने आपको बताया था, इलेक्ट्रिकल वाले जो बच्चे हैं उनके लिए और जो सिविल वाले बच्चे हैं उनके लिए हैंड रिटन नोट्स अवेलेबल है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में ऐप की लिंक मिल जाएगी, वहां से भी ऑर्डर कर सकते हो और व्हाट्सएप में कई सारी डिटेल्स आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, है ना। अभी तैयारी जहां से भी करो, लेकिन टेक्निकल का थोड़ा थोड़ा पढ़ाई वो आपको अभी से करना पड़ेगा, ताकि CBT 1 होगा तब तक आपकी पोजीशन है वो अदर बच्चों की तुलना में बेहतर हो जाएगी, है ना। चलिए भी यहाँ पे अपन बात कर लेते हैं। पोस्ट नंबर 3 से आप स्टार्ट हो जाइएगा। यहाँ पे अलग अलग कई सारी पोस्टों को मिलाया गया है। डिजाइन एंड ड्राइंग वाली इस प्रकार की पोजीशन है जहां पे डिजाइन और ड्राइंग बनाने से संबंधित ही काम ये रहेगा।
ज़्यादातर इनकी जो ड्यूटी होती है DRM office के अंदर होती है। अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पे वीकली 2 दिन का आपको ऑफ मिलेगा, 5 डे आपका वीक रहने वाले हैं। ड्यूटी खत्म होने के बाद में आपकी कोई भी हेडेक नहीं है, पढ़ाई वगैरह प्रॉपर अच्छी तरीके से कर सकते हो और घर के नज़दीक है तो आप क्वार्टर नहीं लेकर के वहाँ पर भी जा सकते हो, ड्यूटी टाइम पे आ सकते हो। अच्छी पोस्ट है। उसके बाद में प्रोडक्शन यूनिट है, जहाँ पे रेलवे से संबंधित चाहे जो व्हील हो गए या फिर इंजन हो गए, चाहे आपके कोच हो गए, तो जहाँ पे इनका निर्माण किया जाता है, अलग अलग कोच फैक्ट्री होती है ना, आपने नाम सुना होगा, वहां पे इस ड्यूटी लगती है। यहाँ पे इनको प्रोडक्शन अलाउंस भी अच्छा खासा मिलता है। उसके बाद में R&D है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जो रेलवे के अंदर नई नई परेशानियां या नए नए फॉल्ट वगैरह आते हैं तो उन पर शोध करने के लिए R&D ये आपका डिपार्टमेंट होता है। शायद इसके अंदर केवल गोरखपुर के अंदर ये बहुत कम वैकेंसी इसमें होती है, ठीक है। यहाँ पर अच्छा खासा अलाउंस मिलता है और इन्वायरमेंट वगैरह सारी सुविधाओं के साथ में आपकी अच्छी खासी होती है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद देखिए जनरल सर्विसेज है इलेक्ट्रिकल में। इलेक्ट्रिकल जनरल सर्विसेज जेई का काम होता है, एक स्टेशन के अलावा आसपास के आपको 8-10 स्टेशन और दिए जाएंगे, वहां पे जितनी भी फैमिली वगैरह रह रही है, जो फैमिली क्वार्टर है, वहां पे इलेक्ट्रिकल से संबंधित कोई भी काम है, चाहे फैन का हो, स्विच का, सॉकेट का, ट्यूबलाइट का, वो सारी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनको ठीक करवाने की। और जितने भी रेलवे स्टेशन है, प्लेटफॉर्म वगैरह है, वहां पे लाइट की जो जिम्मेदारी है जनरल सर्विसेज की होती है। एक स्टेशन को छोड़ के दूसरे स्टेशन पर भी आपको विजिट करना होता है, लेकिन यहाँ पे आपको TA travelling allowance भी मिलता है, TA भी आपको लगभग यहाँ पे ठीक ठाक मिल जाता है, ठीक है, ये चीज़ है। उसके बाद EMU NTRS है, इलेक्ट्रिकल मल्टीपल यूनिट और ट्रैक्शन एंड रोलिंग स्टॉक। ये मान के चलिए लोको शेड में आपकी ड्यूटी रहने वाली है ना। भी इंजन होंगे उनके रिपेयरिंग और मेंटेनेंस से संबंधित जो काम होते हैं वो होंगे। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल और जो डीजल इंजन है दोनों का रिपेयरिंग और मेंटेनेंस से संबंधित काम होता है। एक जगह पे आपकी ड्यूटी रहेगी मान के चलिए, ठीक है, सिर्फ ड्यूटी यहाँ पे रहती है। उसके बाद में R&D हो गया, TRD traction rolling distribution. Traction rolling distribution एक तरीके से वो पोजीशन है जिन बच्चों को ज़्यादा पैसा चाहिए इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल में, वो लोग यहाँ पे भर सकते हैं। यानी कि ओवरहेड इक्विपमेंट जो होते हैं ना, अपने ट्रेन पे एक पेंटाग्राफ लगा रहता है, ऊपर जो वायर होती है उनको वो टच करता जाता है ना, जिसके अंदर आप 25,000 वोल्टेज की सप्लाई रहती है। तो इलेक्ट्रिकल का ओवरहेड का जितना भी सिस्टम है, रिपेयरिंग, मेंटेनेंस और फॉल्ट से संबंधित, वो सारा का सारा TRD वालों का होता है। ये जो जेई होगा ना, ये हेडक्वार्टर छोड़ करके ऐसा नहीं कि घर चले जाए अभी रात हो गई सुबह तक तो आ जाएंगे, इसको हेडक्वार्टर पे रहना बहुत ज़्यादा कंपलसरी होता है। फॉल्ट कभी भी आ सकता है तो रात में भी आपको टीम के साथ जाना पड़ सकता है, लेकिन रेगुलर मेंटेनेंस का जो काम होता है वो दिन के अंदर ही होता है, वीकली एक ऑफिस का रहता है। उसके बाद में वर्कशॉप हो गया, तो अलग अलग RRB में लगभग आपको एक वर्कशॉप देखने को मिलेगा। जैसे कि RRB Ajmer है तो इसका अजमेर के अंदर वर्कशॉप है, ठीक है। 8 घंटे की शिफ्ट ड्यूटी आपकी रहती है, एक ही जगह पे ड्यूटी रहती है, एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पे आपको जाने की जरूरत नहीं रहती, ठीक ठाक अच्छी जॉब होती है। और यहाँ पे आपको अलाउंसेज जो होते हैं वो भी अच्छे खासे मिल जाते हैं। कितनी गाड़ियों को रिपेयर किया उसके अकॉर्डिंग है ना, एक टारगेट होता है, टारगेट के अकॉर्डिंग इंसेंटिव इनको मिलता है, है ना। 10-12 हज़ार रुपये के आसपास में मंथली लगभग जेई का बन जाता है इंसेंटिव।
उसके बाद में अगली देखो सिविल वाले जो बच्चे हैं ना उनके लिए आपकी पोजीशन है पी वे एंड ब्रिज, है ना। पी वे का मतलब होता है परमानेंट वे, है ना। नई रेलवे की ट्रैक बिछ रही है या फिर पहले से बिछी हुई ट्रैक है, उसमें रिपेयरिंग से संबंधित, मेंटेनेंस से संबंधित है, पटरी चेंज करने से संबंधित, इस प्रकार के जितने भी काम होते हैं वो पी वे के अंतर्गत आते हैं। एक्स्ट्रा ट्रेवलिंग अलाउंस वगैरह यहाँ पे बेहतर बनते, थोड़ा घूमने फिरने का काम होता है। ब्रिज नए बन रहे हैं या फिर कहीं पे मेंटेनेंस रिपेयरिंग का काम है तो वो सारा ब्रिज में रहेगा सिविल वाले बच्चों के लिए, है ना। ये सब चीज़ें तो अपन ने देख लिए। उसके बाद में देखते हैं नीचे कोई और नया आपका पोजीशन है क्या, है ना। तो प्रोडक्शन यूनिट ये, उसके बाद में आपका आ गया ट्रैक मशीन वाला ना। ये ट्रैक मशीन वाले इस प्रकार की जॉब मेरे को बताइए कि भी घूमना फिरना ज़्यादा पड़ेगा, थोड़ा सा फैमिली से थोड़ा सा दूर ज़्यादा रहना पड़ेगा, लेकिन इस प्रकार की जॉब है जिसके अंदर सैलरी के अलावा अलाउंसेज, खास तौर से ट्रेवलिंग अलाउंस जो होता है वो सबसे ज़्यादा मिलता है। यानी कि ऐसा बता रहे हैं कि भी महीने के अंदर ना, एक महीने के अंदर 21 दिनों का आपको 800 रुपये के हिसाब से पर डे के हिसाब से, यानी कि लगभग 16-17 हज़ार रुपये के आसपास में आपका ट्रेवलिंग अलाउंस है, ये फिक्स है। उसके बाद में भी थोड़ा बहुत और मिलता है, लेकिन जिस हेडक्वार्टर पे आपने क्वार्टर में बच्चे फैमिली वगैरह रखे हैं उसके अलावा भी आसपास के एरिया के अंदर आपके पास में 10-12 स्टेशन और हो सकते हैं, जहाँ पे आपके पास में एक छोटी ट्रेन ही होगी। मान लीजिए कि एक इंजन रहेगा, उसके पीछे एक दो बोगी रहेगी, साथ में आपके टेक्नीशियन वगैरह रहेंगे, उसको चलाने की जिम्मेदारी जेई की होती है उस गाड़ी को, सामान सौदा उसी के अंदर रहेगा, खाना पीना वगैरह सारा, और ट्रैक को चेक करने का आपका काम रहेगा, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है ना। रेगुलरली मतलब क्या है कि शेड्यूल के हिसाब से, है ना, ये चीज़ होती है। इसमें अलाउंसेज वगैरह ज़्यादा मिलेंगे, लेकिन आप बिजी ज़्यादा रहोगे। कैरेज एंड वैगन है, यानी कि जो मालगाड़ी के डिब्बे हैं और सवारी गाड़ी के जो डिब्बे हैं उनकी मेंटेनेंस, रिपेयरिंग, साफ सफाई और उसके बाद में फिटनेस जारी करना भी ये ट्रेन है वो चलने लायक है, ये सारा काम होगा कैरेज एंड वैगन का, ठीक है। डीजल शेड है, डीजल वाले जो इंजन होंगे उनके रिपेयरिंग मेंटेनेंस सब चीज़ें वो देखने वाले हैं। पावर है, इसके अंदर क्रेन से संबंधित काम रहेगा, क्रेन से संबंधित सुपरवाइजरी का काम, कहीं पे कोई हादसा वगैरह हो रहा है तो बड़ी क्रेनें होंगी इन वो आती है आपकी पावर वाले डिपार्टमेंट के अंदर, तो ये आपको देखना, ठीक है। CMT है, ये BSc वाले बच्चों के लिए, तो कोई खास चीज़ें मैंने इसके बारे में पूछी नहीं है। उसके बाद में आप देखोगे यहाँ पे SNT वाली वे के आपकी पोजीशन आती है ना। SNT के अंदर बाकी चीज़ें तो सेम है, एक आपका टेलीकम्युनिकेशन, ठीक है, और दूसरा आपका आता है सिग्नल। टेलीकम्युनिकेशन में तो रेलवे में कम्युनिकेशन से संबंधित जो ऑफिस के जो फोन होते हैं उनसे संबंधित, उनकी लाइनों से संबंधित रिपेयरिंग, मेंटेनेंस, लाइन जोड़ना, जितना भी चीज़ें होती है वो टेलीकम्युनिकेशन वाले जेई के अंतर्गत आती है, ठीक है। इसके अंतर्गत कई सारे स्टेशन होंगे, वहाँ पे ऑलरेडी टेक्नीशियन रहेंगे, वो चीज़ें इनको बताते रहेंगे। उसके बाद में सिग्नल है, तो सिग्नल के अंतर्गत भी यही होगा कि रेलवे की जो सिग्नल होती है ना, ट्रेन आने के लिए, रुकने के लिए, ग्रीन रेड वगैरह सारी चीज़ें होती है, वो सिग्नलिंग वालों के अंतर्गत आती है। हर स्टेशन पर एक रिले कक्ष होता है, तो वहाँ से आपको सारी चीज़ों के बारे में पता चलता है, कौन सी चीज़ सही काम कर रही है, कौन सी चीज़ नहीं कर रही। अलग अलग स्टेशन पर आपके टेक्नीशियन रहेंगे, 7-8 आपके स्टेशन आपके पास में होंगे, तो उन स्टेशन के जो भी टेक्नीशियन है, कहीं पे कोई दिक्कत आ रही है तो वो आपको बताएंगे, उनसे हैंडल होने वाला काम होगा वो हैंडल कर लेंगे। तो ये सिग्नल से संबंधित आपका काम रहता है, ठीक है। तो उसके बाद है डिपो मटेरियल सुपरिटेंडेंट की पोजीशन है, जो कि स्टोर डिपो है। तो आपको यहाँ पे स्टोर के अंदर जो भी सामान है ना, कितना सामान पड़ा है, कब किसको दिए, अंदर रखना, जमा करना, जितना भी है, एक तरीके से ऑफिस वर्क आप इसको मान सकते हो। तो ये जॉब है ना, ज़्यादा हेडेक वाली नहीं होती। अब पढ़ाई करने वाली जॉब कौन कौन सी है, डिपो मटेरियल सुपरिटेंडेंट है, पढ़ाई आप कर सकते हो, एक्स्ट्रा आपका सैलरी के अलावा कुछ नहीं बनेगा। उसके बाद डीआरएम ऑफिस के अंदर आपकी ड्राइंग वाली है ना, डिजाइन ड्राइंग एस्टिमेशन वाली, वो जॉब बहुत अच्छी है। सैलरी के अलावा अदर अलाउंसेज आपको नहीं मिलेंगे। 5 डे वीक रहेगा, अच्छी तरीके से पढ़ाई कर सकते हो, लाइफस्टाइल बिल्कुल बेहतर रहेगी। उसके बाद 3 नंबर आपकी प्रोडक्शन यूनिट आएगी, वहाँ पे आपको प्रोडक्शन के अलाउंसेज भी मिलेंगे, लाइफस्टाइल अच्छी है। उसके बाद में वर्कशॉप की पोजीशन आपकी जॉब आएगी, वर्कशॉप में 8 घंटे की ड्यूटी रहेगी, एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन आपको जाने की जरूरत नहीं, वहाँ पर भी आप पढ़ाई वगैरह कर सकते हो। तो ये इस प्रकार की जॉब है जिसमें आप पढ़ाई वगैरह कर सकते हो, लाइफस्टाइल अच्छी रहेगी। उसके बाद पैसा जिन बच्चों को ज़्यादा चाहिए तो ट्रैक मशीन है उसको प्रेफरेंस दे सकते हैं, और TRD है ना, ओवरहेड इक्विपमेंट वाली जो पोजीशन इसके अंदर मैंने आपको बताई है उसको प्रेफरेंस दे सकते हो। इलेक्ट्रिकल जनरल सर्विसेज है उसको आप प्रेफरेंस दे सकते हो, और वर्कशॉप है वहाँ पर भी आपके इंसेंटिव वगैरह बनते हैं तो उसको भी आप प्रेफरेंस दे सकते हो, ठीक है। उम्मीद है सब चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आई होगी। और साथ ही आप कमेंट करके ज़रूर बताना आप किस जोन से फॉर्म अप्लाई कर रहे हो और आपको ज़्यादा पैसे वाली जॉब चाहिए या फिर अच्छी लाइफस्टाइल वाली जॉब चाहिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। आगे भी इस भर्ती से संबंधित कोई भी अपडेट या मार्गदर्शन से संबंधित कोई भी वीडियो लेके आऊँगा तो उसका भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कर लेना है। बाकी आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मेरे Telegram चैनल की लिंक मिल जाएगी। ऑलरेडी 9-10 हज़ार बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं, आप ज्वाइन कर सकते हो। तकनीकी भर्तियों से संबंधित जो भी अपडेट और नोटिफिकेशन होते हैं वहां पे मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूं। चलिए, thank you, best of luck.